Hello students, welcome back to our foundation. आज हम लोग क्लास नाइन्थ का sound chapter का पार्ट थर्ड पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग production of sound के बारे में स्टडी करेंगे। तो क्लास एट में आप लोगों ने पढ़ा था कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है उस केस में sound का प्रोडक्शन होता है। मतलब sound के प्रोडक्शन के लिए वाइब्रेशन एक नेसेसरी कंडीशन है। जब कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करेगा तभी sound प्रोड्यूस होगा, अदरवाइज sound प्रोड्यूस नहीं होगा। तो आप लोगों ने ट्यूनिंग फॉर्क का एग्जाम्पल देखा था। जब आप इसकी एक प्रॉन्ग को स्ट्राइक करते हैं, ये सपोज कीजिए कि एक ट्यूनिंग फॉर्क है, जब आप इसकी एक प्रॉन्ग को स्ट्राइक करते हैं तो ये वाइब्रेट करने लगता है एंड उस कंडीशन में आपको आवाज़ सुनाई देता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है उस कंडीशन में sound का प्रोडक्शन होता है। ये देखिए यहाँ पे ट्यूनिंग फॉर्क जो है वाइब्रेट कर रहा है एंड sound का प्रोडक्शन हो रहा है। एंड हम लोगों ने पढ़ा है कि sound एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है जो कि इस तरह से प्रोपेगेट करता है, जिसमें कंप्रेशन एंड रेयर रेयरिफ्रैक्शन का प्रोडक्शन होता है, फॉर्मेशन होता है। तो ये देखिए ट्यूनिंग फॉर्क वाइब्रेट कर रहा है एंड sound वेव इस तरह से ट्रेवल कर रहा है। sound वेव एक लॉन्गिट्यूडनल वेव होता है, हम लोग इसके बारे में पढ़ चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। मॉस्क्यूटो का जो आप बजिंग sound सुनते हैं वो मॉस्क्यूटो के विंग्स के वाइब्रेशन से प्रोड्यूस होता है। या फिर इस फ्लूट को देखिए, फ्लूट से जो sound प्रोड्यूस होता है वो एयर के वाइब्रेशन से होता है। यहाँ पे देखिए ये ड्रम बजा रहा है, ड्रम में sound जो प्रोड्यूस होता है वो इस मेम्ब्रेन के वाइब्रेट होने से होता है। ये देखिए ये इस से इसको स्ट्राइक करेगा इस मेम्ब्रेन को एंड ये मेम्ब्रेन वाइब्रेट करने लगेगा एंड उस केस में sound का प्रोड्यू-, प्रोडक्शन होगा। यहाँ देखिए ये गिटार है, गिटार में ये स्ट्रिंग जो है, यहाँ पे ये छः स्ट्रिंग होता है, ये सारा स्ट्रिंग जब वाइब्रेट करता है तब उस केस में sound का प्रोडक्शन होता है। ये देखिए ये इस तरह से अपने हाथों से सारे स्ट्रिंग को एक साथ वाइब्रेट करवाता है, जिसकी वजह से sound का प्रोडक्शन होता है। ये तबला देखिए, तबला में ये मेम्ब्रेन है, ये आदमी इसको स्ट्राइक करता है अपने हाथों से एंड इस मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से sound का प्रोडक्शन होता है। ये सैम्बल है, इस तरह का होता है। ये देखिए ये मंकी जो है इसको बजा रहा है, तो ये प्लेट होता है इस तरह से, और ये प्लेट जब आपस में टकराता है तो वाइब्रेट, वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है एंड उस केस में sound का प्रोडक्शन होता है। तो हम लोगों ने देखा कि sound वाइब्रेशन से प्रोड्यूस होता है। यहाँ देखिए sound स्ट्रिंग के वाइब्रेट करने से प्रोड्यूस हो सकता है, जैसे कि सितार या गिटार में होता है। गिटार में भी हमने देखा कि स्ट्रिंग जो इस तरह से सिक्स स्ट्रिंग होता है एंड इसको स्ट्राइक कर, एक साथ स्ट्राइक करने पे आवाज़ का प्रोडक्शन होता है। आप ये सारे स्ट्रिंग को सिंगली भी स्ट्राइक करके sound का प्रोडक्शन करवा सकते हैं। यहाँ देखिए, बाय वाइब्रेटिंग एयर, फ्लूट के केस में, बांसुरी के केस में एयर वाइब्रेट करता है, ड्रम में मेम्ब्रेन वाइब्रेट कर रहा था, एंड ये प्लेट जो सिंबल्स जो हमने दिखाया अभी, जो मंकी प्ले कर रहा था, वो सिंबल है, वहाँ पे प्लेट वाइब्रेट करता है सैम्बल में। देखिए नेक्स्ट है कि ह्यूमन में किस तरह से sound प्रोड्यूस होता है। तो हम लोग जानते हैं कि sound जब भी प्रोड्यूस होगा वो वाइब्रेशन के वजह से ही होगा। इसका मतलब ह्यूमन में भी कहीं वाइब्रेशन होता होगा जिसके वजह से sound प्रोड्यूस होता है। देखिए, we human produce sound by the vibration of the vocal cord in our throat. देखिए, हम जो ह्यूमन हैं, हमारे गले में एक वोकल कॉर्ड होता है, एक्चुअली एक पेयर ऑफ वोकल कॉर्ड होता है जो कि वाइब्रेट करता है एंड जिसके वाइब्रेशन से हम लोग आवाज़ प्रोड्यूस करते हैं। ये देखिए, ये ह्यूमन का थ्रोट है जिसमें ये जो, ये जो पार्ट होता है इसको वोकल कॉर्ड कहा जाता है। ये लिरिंग्स, लिरिंग्स का पार्ट होता है वोकल कॉर्ड। एंड जब आप इसको यहाँ से इस तरह से कट करके देखेंगे, यहाँ से कट करके इसको वर्टिकली ऊपर से देखेंगे तो ये आपको इस तरह से नज़र आएगा और ये आपका वोकल कॉर्ड हुआ। ये ह्यूमन का वोकल कॉर्ड है, यही इस तरह से क्लोज होता है और ओपन होता है। ये देखिए, ये क्लोज्ड स्ट्रक्चर है। जब वोकल कॉर्ड हमारा क्लोज होता है तो इस तरह का शेप होता है एंड जब वोकल कॉर्ड अपना ओपन होता है तो इस तरह का स्ट्रक्चर फॉर्म होता है। इस फिगर में देखिए, ये जी आई एफ है, इसमें देखिए किस तरह से वाइब्रेट कर रहा है अपना वोकल कॉर्ड। जब sound इधर नीचे से पास होता है ऊपर की ओर, ये देखिए यहाँ से sound ऊपर की ओर पास होता है एंड इसको वाइब्रेट करवाता है इस वोकल कॉर्ड को, एंड जिसके वजह से वोकल कॉर्ड ओपन होता है एंड क्लोज होता है एंड sound का प्रोडक्शन होता है। तो ये देखिए, एक वोकल कॉर्ड है किसी सिंगिंग वीमेन का। कोई वीमेन जब गाती है तो उसका वोकल कॉर्ड इस तरह से वाइब्रेट करता है। मोस्ट केस में ऑब्जेक्ट जो sound प्रोड्यूस करता है उसमें इतना तेज़ी से वाइब्रेशन होता है ना कि हम लोग उसको जनरली नोटिस नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है propagation of sound. Propagation of sound का मतलब होता है कि आवाज़ किस तरह से ट्रैवल करता है। जैसे ये sound का सोर्स है, ये आपका ईयर है, तो ये sound के सोर्स से ईयर तक sound किस तरह से ट्रैवल करके जाता है, इसी को propagation of sound कहा जाता है। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे कि किस तरह से sound ट्रैवल करता है। हम लोग एक ये बात जानते हैं कि sound वेव एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है।
एंड लॉन्गिट्यूडनल वेव में कंप्रेशन, कंप्रेशन एंड रेरिफैक्शन का प्रोडक्शन होता है, ये भी हम लोगों ने पढ़ा है। कंप्रेशन एंड रेरिफैक्शन का फॉर्मेशन होता है। ये देखिए इस फिगर में देखिए, ये जहाँ पे कंडेंस एरिया है, जहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा है, इसी को कंप्रेशन कहा जाता है एंड जहाँ पे डेंसिटी कम है इसको रेरिफैक्शन कहा जाता है। तो sound वेव एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है एंड लॉन्गिट्यूडनल वेव के केस में particle and wave same direction में मूव करते हैं। ये देखिए, ये जो एक पार्टिकल है ये अपने पोजीशन पे इसी डायरेक्शन में इस तरह से बैक एंड फोर्थ वाइब्रेट करेगा एंड ये वाइब्रेट करके एनर्जी इसको देगा, फिर ये वाइब्रेट करके एनर्जी अपने नेक्स्ट पार्टिकल को देगा, फिर ये वाइब्रेट करेगा एंड एनर्जी अपने नेक्स्ट पार्टिकल को देगा। इस तरह करके जो sound एनर्जी यहाँ से चलना स्टार्ट होता है वो यहाँ तक पहुँच जाता है। ये देखिए यहाँ पे स्पीकर से आवाज़ निकल रहा है एंड आसपास में इन्वायरमेंट में जो एयर पार्टिकल है वो इस तरह से आपस में वाइब्रेट करने लगता है। जैसे एक पार्टिकल को देखिए, इस पार्टिकल को देखिए, ये इस तरह से आगे गया, फिर पीछे आया, फिर ये आगे गया, फिर पीछे आया, तो ये टू एंड फ्रो अपने पोजीशन पे इस तरह से वाइब्रेट कर रहा है एंड ये नेक्स्ट पार्टिकल को एनर्जी दे रहा है, ये नेक्स्ट पार्टिकल को एनर्जी दे रहा है। इस तरह से sound एनर्जी जो है अपने सोर्स से हर डायरेक्शन में चारों तरफ फैल जाती है। इस केस में पार्टिकल का मूवमेंट नहीं होता है, पार्टिकल बस अपने पोजीशन पे टू एंड फ्रो मूव करता है, बट एनर्जी एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंच जाती है। एनर्जी मतलब इस केस में sound एनर्जी। तो ये सारी बातें हम लोगों ने वेव जब पढ़ा था उस वक्त क्लियर कर लिया था। नेक्स्ट है कि sound needs some material medium to travel. Sound को एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रैवल करने के लिए एक मटेरियल मीडियम का ज़रूरत होता है। देखिए इस केस में जो एयर पार्टिकल है ये मटेरियल मीडियम का काम कर रहा है, ये मीडियम का काम कर रहा है, जो कि एक पार्टिकल यहाँ से sound एनर्जी को पिक कर रहा है, अपने नेक्स्ट पार्टिकल को दे रहा है, नेक्स्ट पार्टिकल sound की एनर्जी को पिक करके नेक्स्ट पार्टिकल को दे रहा है। इस तरह से एनर्जी आगे की ओर मतलब हर डायरेक्शन में मूव कर रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये पार्टिकल, आप ऐसे समझिए कि अगर ये पार्टिकल होगा ही नहीं तो यहाँ से जो sound प्रोड्यूस होगा वो आगे किस तरह से बढ़ेगा। यहाँ पे तो कोई पार्टिकल ही नहीं है जो कि वाइब्रेट करे एंड एनर्जी को आगे की ओर फॉरवर्ड कर सके। तो इसका मतलब ये हुआ कि sound एनर्जी को प्रोपेगेट करने के लिए, sound एनर्जी को एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए एक मीडियम का ज़रूरत होता है। बिना मीडियम का sound एक जगह से दूसरे जगह तक ट्रैवल नहीं कर सकता है। और ये जो मीडियम है ये कुछ भी हो सकता है, सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है या गैस भी हो सकता है। वैक्यूम में sound ट्रेवल नहीं करता, क्योंकि वैक्यूम में कोई भी पार्टिकल ही नहीं होता जो कि sound एनर्जी को कैरी कर सके। तो कुछ बातें आप लोग याद रखिएगा कि sound एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है। लॉन्गिट्यूडनल वेव जब मूव करता है तो उसमें कंप्रेशन एंड रेरिफैक्शन का प्रोडक्शन होता है। sound वैक्यूम में प्रोपेगेट नहीं करता। sound को प्रोपेगेट करने के लिए एक मटेरियल का ज़रूरत, एक मटेरियल मीडियम का ज़रूरत होता है। एंड ये मटेरियल मीडियम सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। तो इतनी बातें क्लियर है। स्पेस में जहाँ पे हर जगह वैक्यूम होता है वहाँ पे कोई भी मीडियम नहीं होता। तो जब दो आदमी स्पेस में होता है तो ये दोनों आपस में डायरेक्टली एक दूसरे से बात नहीं कर सकता, क्योंकि स्पेस में कोई मीडियम ही नहीं होता है, वहाँ पे वैक्यूम होता है। ये देखिए एनसीईआरटी में एक एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है। ये एक जार है, इसमें एक वैक्यूम पंप लगा हुआ है जो कि इसके अंदर से सारा एयर पार्टिकल को सक करके बाहर निकाल देता है। यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक बेल लगा हुआ है। तो जब आप इसको इसके अंदर से सारे एयर पार्टिकल को निकाल देते हैं, मतलब जब इसके अंदर वैक्यूम हो जाता है और जब आप इलेक्ट्रिक बेल के स्विच को ऑन करते हैं तो उस केस में बेल रिंग तो करता है पर हम लोगों को कुछ भी सुनाई नहीं देता, क्योंकि इसके अंदर कोई मटेरियल मीडियम ही नहीं होता है जो कि sound को, sound एनर्जी को कैरी करके बाहर तक पहुंचाए। तो आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। एक केस में इसको वैक्यूम, ये जो वैक्यूम पंप है इसको ऑन मत कीजिए, अंदर एयर पार्टिकल रहने दीजिए और उस केस में जब आप इलेक्ट्रिक बेल को बजाइएगा, यहाँ पे स्विच ऑन कीजिएगा तो आपको रिंगिंग आवाज़ बाहर सुनाई देगा। पर जब आप इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट कर देंगे, उस केस में जब आप इलेक्ट्रिक बेल को बजाइएगा तो आपको कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देगा। तो sound को ट्रेवल करने के लिए एक मीडियम चाहिए होता है एंड हम लोगों ने ये जाना कि वो मीडियम कुछ भी हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है या गैस भी हो सकता है। ये एक्सपेरिमेंट आप लोग करके देखिएगा। टेबल पे आप इस तरह से अपने कान को टच कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड को अपोजिट साइड बोलिएगा कि इसको स्ट्राइक करे, इस पर धीरे से टैप करे। तो जब ये टेबल पे आपका दोस्त इधर से टैप करेगा तो आपको यहाँ पे आवाज़ सुनाई देगा, टैपिंग sound यहाँ पे आपको सुनाई देगा। तो इससे हम लोगों को पता चलता है कि sound जो है सॉलिड में भी ट्रेवल करता है, क्योंकि ये जो टेबल है ये सॉलिड है। ये देखिए एक एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है। यहाँ पे एक ये जार है, इसमें पूरा पानी भरा हुआ है एंड इसके अंदर एक बेल है जो कि ये लड़का अपने कान को इस तरह से वाटर पे टच किए हुए है एंड अंदर में बेल को बजा रहा है। तो जब बेल बजती है तो इस वाटर मीडियम के थ्रू sound ट्रेवल करके इसके कानों तक पहुंचती है एंड इसको आवाज़ सुनाई देता है। अगर मान लीजिए कि इस लिक्विड के थ्रू, इस वाटर के थ्रू sound नहीं ट्रैवल करता, तो जब इस बेल को आप बजाइएगा तो आपको आवाज़ नहीं सुनाई देना चाहिए था, या फिर इस टेबल पे जब भी आपका दोस्त स्ट्राइक किया तो भी आपको आवाज़ नहीं सुनाई देना चाहिए था, अगर सॉलिड या लिक्विड के थ्रू आवाज़ ट्रेवल नहीं करता तो। बट ऐसा होता है, इससे प्रूफ होता है कि sound लिक्विड में भी ट्रैवल करता है एंड सॉलिड में भी ट्रैवल करता है। एंड हम लोग जो आपस में एक दूसरे से बात करते हैं उस केस में sound एयर के थ्रू ट्रैवल करता है। तो इससे प्रूफ हो गया कि sound solid, liquid and gas तीनों मीडियम में ट्रैवल करता है। एंड आपको पता होना चाहिए कि sound का स्पीड सबसे ज़्यादा सॉलिड में होता है, सॉलिड से थोड़ा कम, थोड़ा कम नहीं मतलब सॉलिड के कॉम्परेटिवली लिक्विड में कम होता है एंड सबसे कम गैस में होता है। sound का स्पीड सबसे ज़्यादा सॉलिड में होता है, उससे कम लिक्विड में होता है एंड इससे कम गैस में होता है। ये देखिए, इस एनिमेशन को देखिए, इससे पता चलेगा कि गैस में स्पीड कम क्यों होता है एंड सॉलिड में स्पीड सबसे ज़्यादा क्यों होता है। ये देखिए, ये टाइल्स इस तरह से अरेंज किया हुआ है। ये टाइल्स जो है पार्टिकल को शो कर रहा है। आप लोग इतना जानते होंगे कि गैस के केस में इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस ज़्यादा होता है। गैस के केस में पार्टिकल एक दूसरे से काफ़ी डिस्टेंस पे होता है एंड लिक्विड के केस में पार्टिकल एक दूसरे से थोड़ा कम डिस्टेंस पे होता है गैस के मुकाबले। बट सॉलिड के केस में सॉलिड का पार्टिकल जो होता है एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक नज़दीक होता है, इसमें इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस काफ़ी कम होता है। तो देखिए यहाँ पे ये जो ब्लॉक है, ये जो टाइल्स है, ये एक पार्टिकल को शो कर रहा है। तो गैस के केस में देखिए ये काफ़ी डिस्टेंस पे सारा पार्टिकल है एक दूसरे से, लिक्विड के केस में थोड़ा कम डिस्टेंस पे है एंड सॉलिड के केस में बिल्कुल कम डिस्टेंस पे है। तो जब यहाँ से वाइब्रेशन प्रोड्यूस होना स्टार्ट होगा, जब यहाँ पे sound वेव आएगा एंड यहाँ पे आकर के सारे ब्लॉक को एक साथ स्ट्राइक करेगा, तो जिस केस में पार्टिकल एक दूसरे से ज़्यादा डिस्टेंस पे होगा वहाँ पे एक ब्लॉक दूसरे ब्लॉक को थोड़ा टाइम के बाद पुश करेगा। पर जब सारा ब्लॉक बिल्कुल आसपास होगा, इस केस में सारा पार्टिकल एक दूसरे को सडन सडन पुश करता रहेगा। तो इस तरह से सॉलिड के केस में sound वेव जल्दी आगे मूव कर जाएगा, बट गैस के केस में स्लोली स्लोली मूव करेगा। तो ये बस इतना समझिए कि sound का स्पीड सॉलिड में सबसे ज़्यादा होता है, लिक्विड में सॉलिड से कम होता है एंड गैस में sound का स्पीड सबसे कम होता है। इस चार्ट में देखिए, सॉलिड में एल्युमिनियम में sound का स्पीड चौंसठ सौ बीस मीटर पर सेकंड होता है। निकल में छः हज़ार चालीस मीटर पर सेकंड होता है। स्टील में देखिए लगभग छः हज़ार मीटर पर सेकंड का स्पीड होता है। लिक्विड में देखिए वाटर में पंद्रह सौ इकतीस मीटर पर सेकंड का ही स्पीड होता है। देख रहे हैं सॉलिड और लिक्विड में कितना ज़्यादा डिफरेंस, स्पीड का डिफरेंस है। एंड गैस में चले आइए तो एयर में सिर्फ तीन सौ छियालीस मीटर पर सेकंड होता है। वाटर में sound का स्पीड पंद्रह सौ इकतीस मीटर पर सेकंड होता है एंड एयर में sound का स्पीड तीन सौ छियालीस मीटर पर सेकंड होता है। हाइड्रोजन में देखिए एयर का स्पीड कॉम्परेटिवली ज़्यादा होता है, सॉरी हाइड्रोजन के केस में sound का स्पीड कॉम्परेटिवली एयर से ज़्यादा होता है। इस केस में बारह सौ एटी फोर मीटर पर सेकंड होता है। तो इस चार्ट से आप लोगों को पता चल जाएगा कि सॉलिड के केस में sound का स्पीड सबसे ज़्यादा होता है। एल्युमिनियम में देखिए सबसे ज़्यादा sound का स्पीड होता है चौंसठ सौ बीस मीटर पर सेकेंड, मतलब लगभग six point five kilometre per second का स्पीड है। वाटर में डेढ़ किलोमीटर पर सेकेंड का स्पीड है लगभग एंड एयर में तीन सौ छियालीस मीटर पर सेकेंड का स्पीड है। ये देखिए सी वाटर में sound का स्पीड ज़्यादा है बट डिस्टिल्ड वाटर में sound का स्पीड कम है, क्योंकि सी वाटर में सॉल्ट होता है, सी वाटर में सॉल्ट घुला होता है जिसके वजह से उसमें पार्टिकल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल ज़्यादा हो जाता है एंड इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम हो जाता है, जिसके वजह से सी वाटर के केस में sound थोड़ा फास्ट मूव करता है डिस्टिल्ड वाटर के कंपैरिजन में। नेक्स्ट है कि sound का स्पीड किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है। तो पहले तो पहला तो हमने देखा कि मीडियम पे डिपेंड करता है, किस मीडियम में sound प्रोपेगेट कर रहा है स्पीड उस पे डिपेंड करता है। सॉलिड में ज़्यादा होता है, लिक्विड में इससे कम होता है एंड गैस में इससे भी कम होता है। ये हो गया फर्स्ट फैक्टर। नेक्स्ट हो गया टेम्परेचर। जब टेम्परेचर हाई होता है, टेम्परेचर जब हाई होगा, ये देखिए टेम्परेचर जब इंक्रीज करेगा तो sound का स्पीड भी इंक्रीज करेगा। टेम्परेचर डाउन जाएगा तो sound का स्पीड भी डाउन जाएगा, क्योंकि जब किसी चीज़ को आप हीट करते हैं, जब उसका टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसमें काइनेटिक एनर्जी आता है। आप लोग ये सारा कॉन्सेप्ट जानते हैं। काइनेटिक एनर्जी आता है तो उसका मॉलिक्यूल ज़्यादा तेज़ी से वाइब्रेट करता है। किसी भी ऑब्जेक्ट को जब आप हीट करते हैं तो उसका मॉलिक्यूल बहुत तेज़ी से वाइब्रेट करने लगता है एंड जब तेज़ी से मॉलिक्यूल वाइब्रेट करेगा तो sound का स्पीड इंक्रीज करेगा। नेक्स्ट थर्ड फैक्टर है ह्यूमिडिटी पे।
जब एयर में ह्यूमिडिटी हाई होगा तो sound का स्पीड भी हाई होगा। देखिए ड्राई एयर में sound का स्पीड कम होता है। ह्यूमिडिटी हाई का मतलब क्या हुआ, एयर में वाटर मॉलिक्यूल ज़्यादा है, तो एयर मॉलिक्यूल भी है एंड वाटर मॉलिक्यूल भी है। इस कंडीशन में यहाँ पे डेंसिटी इंक्रीज कर जाएगा, मतलब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल ज़्यादा हो जाएगा, पास पास हो जाएगा। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल ज़्यादा हो जाएगा तो इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम हो जाएगा। जब इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम हो जाएगा तो वहाँ पे पार्टिकल एक दूसरे को जल्दी से वाइब्रेट करवाएगा एंड इस केस में sound जल्दी ट्रेवल करेगा। तो ह्यूमिडिटी का मतलब वाटर मॉलिक्यूल ज़्यादा है एटमॉस्फेयर में, तो जब एटमॉस्फेयर में वाटर मॉलिक्यूल ज़्यादा है इस कंडीशन में वहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा है एंड डेंसिटी जब ज़्यादा रहेगा, ऐसे भी देखिए ना सॉलिड का डेंसिटी सबसे ज़्यादा होता है, लिक्विड का डेंसिटी सॉलिड से कम होता है एंड गैस का डेंसिटी सबसे कम होता है। तो जब एयर में इन्वायरमेंट में जब ह्यूमिडिटी होगा उस कंडीशन में डेंसिटी ज़्यादा होगा एंड डेंसिटी ज़्यादा होगा तो sound फास्टली ट्रेवल करेगा एंड ड्राई एयर में ह्यूमिड वाटर मॉलिक्यूल बहुत कम होता है, तो उस केस में डेंसिटी कम हो जाता है, जिसकी वजह से sound स्लो ट्रेवल करता है। एक कॉन्सेप्ट आप लोगों को जानना है सोनिक बूम के बारे में। देखिए, जब कोई ऑब्जेक्ट जो sound प्रोड्यूस करता है वो sound के स्पीड से भी ज़्यादा स्पीड से मूव करता है, उस केस में सोनिक बूम का फॉर्मेशन होता है। देखिए बात समझिए, जब कोई ऑब्जेक्ट जैसे कि ये जेट हो गया, ये sound प्रोड्यूस करता है एंड खुद sound के स्पीड से भी फास्ट मूव कर जाता है। ये जेट देखिए, आप लोग सुने होंगे जब जेट फ्लाई करता है तो बहुत तेज़ी से आवाज़ होता है, बहुत शार्प आवाज़ होता है, बहुत हाई डेसिबल का sound होता है वो। एंड ये जेट फ्लाई करते वक्त sound प्रोड्यूस करता है एंड खुद sound के स्पीड से भी फास्ट मूव करता है। इस केस में सोनिक बूम का फॉर्मेशन होता है। देखिए, जब ये जेट sound के स्पीड से भी ज़्यादा तेज़ी से मूव करता है उस केस में एक शॉक वेव का फॉर्मेशन होता है एंड इसी शॉक वेव को सोनिक बूम कहा जाता है। सोनिक बूम एक शॉक वेव होता है जो कि ऑब्जेक्ट को sound के स्पीड से ज़्यादा स्पीड से मूव करने की वजह से ये शॉक वेव का फॉर्मेशन होता है एंड इसी को सोनिक बूम कहा जाता है। एक सुपरसोनिक स्पीड आप लोग सुने होंगे, सुपरसोनिक स्पीड भी कहा जाता है। Speed of an object which is greater than the speed of sound. किसी भी ऑब्जेक्ट का स्पीड जब sound के स्पीड से ज़्यादा हो जाएगा तो उसके स्पीड को सुपरसोनिक स्पीड कहा जाता है। गन के केस में भी ऐसा ही होता है, जब बुलेट फायर होता है उस केस में बुलेट sound के स्पीड से भी ज़्यादा तेज़ी से बाहर निकलता है। एक कॉन्सेप्ट आप लोगों को जानना है कि लाइट का स्पीड sound के स्पीड से ज़्यादा हो, ज़्यादा होता है। तभी हम लोग जब थंडरिंग एंड लाइटिंग लाइटनिंग होता है उस केस में हम लोग बिजली को चमकते हुए लाइटनिंग को पहले देखते हैं एंड थोड़ा देर बाद थंडरिंग का sound हम लोगों को सुनाई देता है। इस बात से पता चलता है कि लाइट का स्पीड काफ़ी ज़्यादा होता है sound के स्पीड के मुकाबले, तभी तो लाइटनिंग को हम लोग पहले देखते हैं एंड sound को बाद में सुनते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इससे रिलेटेड कुछ, कुछ क्वेश्चन करेंगे एंड उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो है रिफ्लेक्शन ऑफ sound के बारे में पढ़ेंगे।
इस चैप्टर का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिया गया telegram channel पर मिल जाएगा। आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.